हेलो दोस्तों, good morning, good afternoon, good evening. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज हम बात करने वाले ca inter may 23 के लास्ट 12 डेज strategy के बारे में। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो और अगर आपके एग्जाम के 2-3 दिन कम है, मतलब 12 से 2-3 दिन कम, यानी कि आप 9 और 10 या फिर 2-3 दिन ज्यादा है 13 या 14, तो भी आप इस वीडियो को जरूर से देख सकते हो। थोड़ा बहुत आप चेंजेस करके आप इसका यूज कर सकते हो। प्रॉपर strategy मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको पढ़ना चाहिए जिससे आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी तरीके से हो। सो लेट्स बिगिन, शुरुआत करते हैं। आ जाइए, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ group 1 वालों के लिए, ठीक है। तो सेम चीज group 2 वाले भी यूज कर सकते हैं डेज को देख के। बट अगर आप कहोगे कि भैया हम तो ये देख लेंगे बट हमें सेपरेटली हमारे लिए भी चाहिए डेज वाइज, तो वो भी मैं आपके लिए अपलोड कर दूंगा। बट एक बार आप इस चीज को जरूर से देख लीजिए ताकि आपको आइडिया आ जाए कि किस तरीके से करना है। सो लेट्स बिगिन बेटा। सबसे पहले मैं यहाँ पे टाइमलाइन ड्रॉ कर देता हूँ जो अपने पास अभी है। सबसे पहले अपन क्या करते हैं, फोर डे फोर सब्जेक्ट अपने पास है। हो सकता है कि किसी स्टूडेंट्स की ऐसी हैबिट हो कि एक दिन में एक ही सब्जेक्ट पढ़ता हूँ, और कोई स्टूडेंट की ऐसी हैबिट हो कि भैया मैं ना एक दिन में एक से ज्यादा सब्जेक्ट पढ़ता हूँ क्योंकि मैं बोर हो जाता हूँ। देखो भैया, आपने अभी तक जो भी फॉलो किया उसको फॉलो करिए। थर्ड में लिख देता हूँ, फिर आगे का 1.5 डेज की strategy मैं अपलोड करूंगा तो उस हिसाब से आप फॉलो करना। बट अभी के लिए यहाँ पे मैंने थर्ड लिख दिया। अभी देखो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आपके लिए एग्जाम्पल ले लेता हूँ 12 डेज या 13 डेज, आप जैसे भी बोलो। चलो मैं 13 डेज ले लेता हूं अभी के लिए, ठीक है। अगर मैं 13 डेज की बात करता हूं तो कुछ चीजें आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहली बात कि जब भी आप ये डेज में डिवाइड कर रहे हो तब आपको अपनी स्ट्रेंथ एंड वीकनेस पता होनी चाहिए। आपको कौन से सब्जेक्ट के लिए कितने दिन चाहिए। ऐसा नहीं कि भैया 12 डेज बाकी है तो डिवाइड बाय 4 3 3 कर दिया, ऐसा नहीं होता बेटा। हो सकता है आपको टैक्स के लिए ज्यादा चाहिए क्योंकि वो आपको लेंथी लग रहा है, तो वहां पे आपको ज्यादा चाहिए, कुछ सब्जेक्ट में आपको कम चाहिए, ठीक है। ये चीज आपको देखना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले आप ये आइडेंटिफाई करिए कि कौन से सब्जेक्ट में आपको कितने दिन आपको देने हैं 13 डेज के हिसाब से। बट जब आप डेज का एलोकेशन कर रहे हो, जब आप डेज का एलोकेशन कर रहे हो तब आपको ये ध्यान में रखना है कि पेपर नंबर 1 को हमेशा हमेशा आपको ज्यादा टाइम देना है। आप बोलोगे कि भैया अकाउंट्स मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है और मेरे को ज्यादा टाइम देने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी आप उसे ज्यादा टाइम दोगे। उसका सिंपल सा रीजन ये है कि अकाउंट्स का पेपर आपका जैसा जाएगा उसके ऊपर डिपेंड रहेगा आपकी नेक्स्ट एग्जाम, मतलब बाकी के 3 पेपर। तो आपका अगर पेपर अच्छा जाएगा और आपने बाकी के 3 सब्जेक्ट में मेहनत नहीं करी तो भी आपको अंदर से जुनून आएगा, नहीं यार फर्स्ट पेपर अच्छा गया ना, कुछ भी हो गया मेरे को पास होने का ट्राई तो करना ही है, ठीक है। और वही चीज आपने बाकी 3 सब्जेक्ट में बहुत अच्छा किया, बट अगर पे, पहला पेपर ही खराब गया ना तो वहां पे आप डीमोटिवेशन हो जाओगे, यार 3 पेपर अच्छे किए क्या करूंगा इसमें तो मैं फेल हो जाऊंगा। यानी पहला पेपर बहुत मैटर करता है, ठीक है, कि आप आगे कैसे डील करने वाले हो बाकी 3 सब सब्जेक्ट में।
पहले पेपर को हमेशा संभालो और उसको ज्यादा टाइम दो, ठीक है। एक और चीज मैं आपको ये बता देता हूँ कि काफी सारे स्टूडेंट्स मुझे पूछ रहे हैं कि भैया अभी क्या पढ़ना चाहिए, तो आपके लिए ऑलरेडी हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पूरी लिस्ट बनाई है और आपके लिए लास्ट के नाइन अटेम्प्ट्स को एनालिसिस करके हमने 80 टू 100 क्वेश्चन सिलेक्ट किए, जिसमें से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 70 टू 80 मार्क्स का हमारी कलरफुल क्वेश्चन एंड आंसर की लिस्ट में से। उसे आप जरूर से परचेज करिए, बहुत मिनिमम प्राइस रखा है। अब आपको ये सोचना है कि दो हजार रुपए इंपॉर्टेंट है या फिर आपके लिए छह महीने, ये आपका कॉल है, आप जरूर से सोच सकते हो। लिंक मैंने कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, उसे आप क्लिक करके जरूर से परचेज कर लीजिए अगर रजिस्ट्रेशन ओपन है तो। और अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे यहाँ पे डाउट भी पूछ सकते हो, ठीक है। लेट्स गो, अभी बात कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे टैक्स के लिए दिया कि हमें भैया चार दिन चाहिए, तो आपने क्या किया, यहाँ पे आप फोर डेज के लिए, फोर डेज आपको क्या करना है, फोर डेज, फोर डेज आपको करना है टैक्सेशन, ठीक है। मैं कॉम्बिनेशन वालों के लिए भी आऊंगा। कॉस्टिंग के लिए हो सकता है आपको लगता है कि भैया मैं इसको ना इजीली दो दिन में कंप्लीट कर सकता हूँ या ढाई दिन में कंप्लीट कर सकता हूँ, कर सकता हूँ, तो आपने यहाँ पे क्या कर दिया, टू पॉइंट फाइव डेज कॉस्टिंग के लिए कर दिया। अब देखो आपको रिवर्स में चलना है, रिवर्स में माने तो माने तो आपको पेपर नंबर फोर सबसे पहले लेना है, उसके बाद paper number three, paper number two and paper number one. Paper number one में हमेशा आपको ज्यादा टाइम देना है, ये आपको पता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपके इस तरीके से आपने टोटल बना दिया, यहाँ पे आपके 6.5 डेज कंप्लीट हो गए, अभी भी आपके पास 6.5 डेज है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको लग रहा है कि आप आ, जो अकाउंट्स है, अकाउंट्स के लिए आपको थ्री डेज चाहिए, ठीक है, आपको लगता है थ्री डेज चाहिए, बट जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको थोड़ा ज्यादा टाइम देना है तो हम कितना ले रहे हैं, थ्री पॉइंट फाइव डेज। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको जितना टाइम चाहिए उससे थोड़ा ज्यादा लीजिए फर्स्ट पेपर में, ये चीज हमेशा ध्यान में रखनी है। फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे अकाउंट्स के लिए थ्री पॉइंट फाइव डेज यहाँ पे रख लिए एंड law के लिए आप कर रहे हो यहाँ पे थ्री डेज, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये कि आपको यहाँ पे इस तरीके से रिवर्स कैलकुलेशन करना है और इस तरीके से आपको डेज को अलोकेट करना है। डेज को अलोकेट करने के बाद फॉर एग्जाम्पल टैक्स को आपको फोर डेज में कंप्लीट करना है, तो day one, day two, day three and day four. आपका यहाँ पे गोल पता होना चाहिए कि कौन से दिन पे कितने चैप्टर्स आपको कंप्लीट करने हैं। अगर मॉर्निंग नून में भी कर सकते हो उतना भी आप टारगेट कर सकते हो तो बहुत बढ़िया है, अदरवाइज आपको डेज वाइज तो पता होना चाहिए। सेम तरीके से आपको कॉस्ट के लिए भी पता होना चाहिए, डे वन डे टू करके, law के लिए भी एंड अकाउंट्स के लिए भी। अकाउंट्स के लिए जिस दिन पे एग्जाम है उस दिन आपको सिर्फ आरटीपी एमटीपी करना है, तो उस दिन पे कोई भी चैप्टर अलोकेट नहीं करना है। तो इस तरीके से आपको बना देना है। अब जो लोग बोलेंगे कि भैया हम कॉम्बिनेशन में पढ़ते हैं, तो कॉम्बिनेशन में हमें कैसे पढ़ना है वो बताइए। अगर आप कॉम्बिनेशन में पढ़ रहे हो तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको थियरी वाली चीजें मॉर्निंग में पढ़नी है, सुबह 7 से या 6 से लेके आपके 12 बजे तक जब तक का लंच का टाइम है। उसके बाद आपने जो मेन सब्जेक्ट सिलेक्ट किया उसको पढ़ना है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कॉम्बिनेशन में पढ़ते हो और टैक्स के साथ आप law को पढ़ना चाहते हो, टैक्स के साथ बेटा आप law को पढ़ना चाहते हो, तो आपको क्या करना है, डे 1 यहाँ पे आपने डिसाइड किया तो डे 1 में आप दो पार्ट करोगे। एक आपका मॉर्निंग का टाइम जहां पे 6 से लेके 12 बजे तक की 6 घंटे की पढ़ाई जिसमें आप law की पढ़ाई करोगे, ठीक है, और फिर बाकी की जो पढ़ाई होती है उसमें आप टैक्स करोगे। अब इससे होगा क्या, आपके पास टोटल दिन हो गए 4 प्लस 3 7 डेज। 7 डेज आप इस तरीके का कॉम्बिनेशन चलाओगे, I am sorry, 7 days आप इस तरीके का कॉम्बिनेशन चलाओगे, ठीक है, और आपका दोनों सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो इस तरीके से आप कॉम्बिनेशन में भी पढ़ाई बेटा कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्रॉपर plan करना है। फिर से मैं आपको बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, क्या आप उस पर रिलाई कर सकते हो, 100% आप रिलाई कर सकते हो और आप ही के लिए बनाए गए हैं। ऐसे ही फालतू में हम आपसे चार्ज नहीं कर रहे हैं, सामने कुछ दे रहे हैं तभी चार्ज कर रहे हैं। पर्सनली मैंने सारी चीजों को एनालाइज किए हैं, लास्ट 9 अटेम्प्ट के हर बुक को, हर चीज को लेके बैठा हूं और उसके बाद ये क्वेश्चंस को निकाले हुए हैं। इस तरीके से आप रिवर्स कैलकुलेशन करिए। रिवर्स कैलकुलेशन करते टाइम डेज आप अलोकेट करिए। सबसे पहला जो पेपर है उसको ज्यादा दिन दीजिए और आपकी जो इंटर की मई 23 की एग्जाम है उसमें law को आप थोड़ा कम समय दोगे तो भी चलेगा, क्योंकि आपको भी पता है कि एक दिन का बीच में ब्रेक है, थ्री, थर्ड से लेके सीधा फिर सिक्स्थ को है, तो ये भी आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो। law के लिए थोड़ा कम टाइम भी दे सकते हो। कॉस्टिंग के लिए थियरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर नहीं किए हो तो मैं सच में बोल रहा हूँ, आप मेरे को एग्जाम डे पे याद करोगे, क्योंकि आपका पेपर कंप्लीट नहीं हो रहा होगा। आपके पास दो चॉइस होगी, या तो आप थियरी करो या तो प्रैक्टिकल करो। तो भैया जरूर से थियरी कर लेना। आप बोलोगे थियरी बट कौन सी करनी है, सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लिस्ट में है। 2000 रुपए के सामने देखना छोड़ो और अपने करियर के सामने देख के इस एग्जाम को पास करिए। बाकी कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो। Thank you so much watching this session. इस वीडियो को लाइक करिए। आ, मैंने ट्राई किया कि आपका टाइम वेस्ट ना हो और सीधा टू द पॉइंट बात करूं, एंड आई होप आपको ये अच्छा लगा। अगर यस, शेयर करिए, लाइक करिए। Thank you so much. जय हिंद।